किसानों की तरफ से आज टोल फ्री करने का कॉल दिया गया था जिसके चलते अम्बाला शंबू बाडोस से टोल टेक्स को पहले से ही फ्री रखा गया और आने जाने वाले वहानों से टोल नहीं लिया गया इस दोरान टोल पर ज्यादा संख्या में किसान तो नहीं पहुंचे लेकिन पंजाब से दिल्ली जाने वाले किसानों ने कहा वे कृशी कानून वापस करवा करी मानेंगे। और आने जाने वाले लोगों से टॉल नहीं लिया गया। किसान ट्रेक्टर ट्रॉली कार वा स्कूटर के जरिये लागतार दिल्ली पहुँच रहे हैं। किसानों का स्पस्ट कहना है वे कानुन रत करवा करी वापस लोटेंगे। उन्होंने कहा उनका दवाव दिख रहा है। खुद ही टोल फ्रीक कर दिये गये। टोल बंध होने से बड़े घरानों को नुक्सान होगा। अधार से पता लगाता है ना बादलोतिया दो बरसात होगी। यह अधार है। कारपोर्ट घराने हैं तो कारपोर्ट घरानों को आथ किसी का भी है टोल पाजाए तो बड़े आदमी का उन्होंने हमें सहयोग किया। इस से आप जाना पड़े लिखे हो हम तो किसान है। आप अन्राजा लगा साल के हमारा सहयोग कर रहे हैं। हमें पोजिट्व में ही हमारा दर्जाल टाएगा। और बड़ी खुशी की बात है। आम पाविदक भी हमारा साथ यिरी दिल्दी आप जाते हो हमें बड़ी खुशी है। प्तरकार हमें बहुत कवर्ड़ करते हैं। इतनी खूसी होती है पाउस से चोन पलाज अफी किया हुआ है पानीपत का यही हाल है यहां भी यही हाल है हमें खुशी है सकार तकाव की खुदी पैदा ना करें पिसानों का उसमें सबर का इंताहूं ले लिया है। बड़ी सांती गुरुव किसान दिली पहुंच गए, वहां भी सांती गुरुव बैखे हैं। बस अब तो यही सरकार से निमेदल ही करेंगे इन कारे कानेलों को वापस ले ले। ताजा अपडेट्स और बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकास टीवी और बेल आइकन धबाना ना भूले।